दोस्तों, पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट का यह बहुत इंपॉर्टेंट केस निकल कर आया है मेसर्स दीपक सेल्स कॉरपोरेशन का, जिसकी अपील को अलाउ किया गया। मेसर्स दीपक सेल्स कॉरपोरेशन जो कि एक पेटिशनर है, जो कि पार्टनरशिप ट्रेडिंग कंसर्न है और रजिस्टर थे हरियाणा वेक्ट एक्ट में। इन्होंने अपने आप को GST में रजिस्ट्रेशन करवाया। GST the petitioner filing file the return, अपने इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में एंट्री की on the month of August 2017। Petitioner ने जो ITC टाइप किया वो था 14 करोड़ इंस्टेड ऑफ जो उनको करना था। The petitioner claim the excess ITC जो उन्होंने क्लेम कर लिया जस्ट बिकॉज टाइपिंग एरर। तो जो एरर हुआ है वो उनको पता लगा बाद में कि उनके पास टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। तो उन्होंने जो टाइपिंग मिस्टेक की, जब उनको पता लगा तो उन्होंने रेवेन्यू डिपार्टमेंट से रिक्वेस्ट की ईमेल के द्वारा कि वो पेटिशनर को गाइड करें कि वो अभी new tax रिजीम है जो अवेयर नहीं है, तो अब क्या प्रोसीजर रहेगा उनको ये ITC रिवर्स करने का। तो ITC रिवर्स के लिए रेवेन्यू डिपार्टमेंट से उनको किसी भी तरह का कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिला, तो जिस वजह से वो अपना ITC रिवर्स नहीं कर पाए। तो उन्होंने सबमिट करी अपनी gstreturn July 18 which was the later reverse by the petitioner. तो पेटिशनर को शोकॉज नोटिस दिया गया और उनको इंटरेस्ट के लिए भी डिमांड की गई। ठीक है, उसके बाद रिस्पोंडेंट ने ऑर्डर के थ्रू कंफर्म किया डिमांड ऑफ इंटरेस्ट। अब इस ऑर्डर के अगेंस्ट पेटिशनर ने अपनी अपील फाइल की, जिसमें जो इंटरेस्ट दिया गया था कि कितना उनको पे करना है, जो इंटरेस्ट लेवी किया गया था कि पेटिशनर ने रॉन्गली यूटिलाइज किया है ITC अपना, और साथ ही में उस पर पेनल्टी भी लगा दी गई। पेटिशनर ने पिटीशन फाइल की पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट में और चैलेंज किया उस ऑर्डर को एंड शोकॉज नोटिस को issued by the proper officer. Also the petitioner has not utilise the amount of excess ITC को। उन्होंने मेल भी की थी बट रेवेन्यू ने उनका कोई जवाब नहीं दिया था। तो यहाँ पर किसी भी तरह का कोई भी इंटरेस्ट और पेनल्टी नहीं लगना चाहिए। तो पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट का ये बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन आप सभी के लिए रहने वाला है। सेक्शन 50 सबसेक्शन 3 कहता है कि टैक्सेबल पर्सन जिसने एक्सेस ITC क्लेम कर लिया है वह इंटरेस्ट पे करेगा उस एक्सेस क्लेम पर जो 24% रेट से पे किया जाएगा। The court of observe that when the said credit was wrongly availed and was reverse before the said credit was utilised. अगर यूटिलाइज नहीं किया गया है, क्रेडिट अवेल कर लिया गया है रॉन्गली, तो उस केस में इंटरेस्ट नहीं बनेगा।
वेर इन ऑब्जर्व किया गया credit was reverse prior of the utilisation. अगर उस क्रेडिट को यूटिलाइज करने से पहले अगर आपने उसको रिवर्स कर दिया है तो demand of interest and penalty was untenable. तो यहाँ पे जो है excess ITC entered in the electronic credit ledger was not utilise by the petitioner. अगर यूटिलाइज नहीं की है और रिवर्स कर दी है तो यहाँ पर demand of interest and penalty is not tenable, petitioner could not be the burden. तो इंटरेस्ट और पेनल्टी उस केस में नहीं लगनी चाहिए, तो पेटिशनर यहाँ पर लाइबल नहीं है। The amount of interest और penalty on the excess ITC, जो ITC उन्होंने रॉन्गली इंटर्ड अवेल कर ली है और अपील को अलाउ किया गया। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट केस हो जाता है आप सभी के लिए। ऐसे केस आपके साथ भी हो सकते हैं। तो आपने भी अगर ITC को रॉन्गली अवेल कर लिया है लेकिन अभी तक उसको यूटिलाइज नहीं किया है, अगर आपके पास इंटरेस्ट और पेनल्टी का नोटिस है तो इस तरह की जजमेंट आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगी। इसी तरह के इम्पोर्टेंट वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe करें और इस वीडियो को।